हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं suresh kumar sharma और फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। देश का सबसे बड़ा सरकारी बैंक यानी कि भारतीय स्टेट बैंक 1 जुलाई 2021 से SBI अकाउंट होल्डर्स के लिए नए सर्विस चार्ज लागू करने जा रहा है। ये सारे जो चार्जेस होंगे, ये चार्जेस होंगे ATM withdrawal, chequebook, money transfer और ट्रांजैक्शन में। तो आइए आपको बताते हैं कि SBI 1 जुलाई से अकाउंट होल्डर्स के लिए क्या चार्जेस लागू करने जा रहा है। सबसे पहले तो आपको ये बता दें कि SBI जो 1 जुलाई 2021 से नए चार्जेस लागू करने जा रहा है, ये चार्जेस लागू करने जा रहा है BSBD पर, यानी कि बेसिक सेविंग्स बैंक डिपॉजिट पर। आइए उन लोगों के लिए जानकारी दे दें जिन लोगों को ये नहीं पता है कि BSBD खाता क्या होता है। आपको बता दें कि BSBD खाता सारी ब्रांचेस में खोला जाता है और ये एक जीरो बैलेंस का खाता होता है। इसका अर्थ है कि इसमें आपको मिनिमम बैलेंस रखना ज़रूरी नहीं होता है। ये खाता गरीब तबके के लोगों के लिए ख़ास तौर पर शुरू किया जाता है, इसलिए मिनिमम बैलेंस की इसमें राशि शून्य होती है। हालांकि आपको बता दें कि खाता धारक जितना चाहे उतना जमा राशि इसमें जमा कर कर रख सकता है। इसके अलावा BSBD खाते के साथ में एक रुपे कार्ड भी दिया जाता है जो कि बिल्कुल मुफ्त होता है और इसका कोई भी चार्ज आपसे नहीं लिया जाता। इस कार्ड की कोई भी एनुअल फीस नहीं होती है। इस खाते के जरिए NEFT और RTGS की मुफ्त सुविधा दी जाती है, यानी कि बेसिक सेविंग अकाउंट के आधार पर इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन किया जाता है, तो कोई अतिरिक्त शुल्क इस पर नहीं लिया जाता। सरकारी चेक डालने पर उस पर कोई भी शुल्क नहीं वसूला जाता। अगर किसी कारणवश खाता बंद हो जाता है तो उसे शुरू कराने के लिए किसी भी तरह की फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ तक कि खाता बंद कराने के लिए भी आपको कोई भी पैसा चुकाने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं होती है। तो यही होता है BSBD खाता, यानी कि basic savings bank deposit account. तो ये जानते हैं कि 1 जुलाई 2021 से नए क्या-क्या चार्जेस SBI लगाने जा रहा है बेसिक सेविंग्स बैंक डिपॉजिट पर। तो सबसे पहला जो चार्ज 1 जुलाई 2021 से SBI लगाने जा रहा है अपने खाता धारकों पर, वो है कैश निकालने पर। यानी कि नए नियमों के मुताबिक अब 4 फ्री कैश विड्रॉल के बाद बैंक चार्ज देना होगा। यहाँ पर आपको ये भी बता दें कि ये जो चार्ज दिया जाएगा 4 ट्रांजैक्शन के बाद, वो ब्रांच से पैसा निकालने पर भी दिया जाएगा और ATM से पैसा निकालने के पर भी लागू होगा। इसका सीधा सा मतलब ये हुआ कि 1 जुलाई 2021 के बाद BSBD खाता धारक केवल एक महीने में 4 फ्री कैश विड्रॉल कर सकते हैं, चाहे वो ब्रांच से करें चाहे वो ATM से करें।
चार ट्रांजैक्शन के बाद एक महीने में यदि वो ट्रांजैक्शन करते हैं, चाहे वो ब्रांच से करें या एटीएम से करें, उन्हें कैश निकालने पर पंद्रह रुपये प्लस जीएसटी का चार्ज देना होगा। दूसरा जो अब चार्ज लगेगा वो लगेगा SBI की चेकबुक पर, यानी 1 जुलाई 2021 के बाद ही खाता धारक केवल 10 लीफ की चेकबुक को फ्री में हासिल कर सकते हैं। इसके बाद यदि वो चेकबुक लेना चाहते हैं तब उनको 10 लीफ के बाद जितनी भी बड़ी वो चेकबुक लेंगे उसके लिए उन्हें चालीस रुपये का चार्ज देना होगा। आपको बता दें कि चालीस रुपये चार्ज के साथ में जीएसटी भी जोड़ा जाएगा। 25 लीफ की चेकबुक के लिए 75 यानी कि पचहत्तर रुपये प्लस जीएसटी लगेगा। अगर चेकबुक तुरंत चाहिए यानी कि उसी समय चेकबुक चाहिए तो 10 लीफ के लिए पचास रुपये प्लस जीएसटी चार्ज देना होगा। आपको यहाँ पर यह भी बता दें कि सीनियर सिटीजन्स को चेकबुक पर नए सर्विस चार्ज से बाहर रखा गया है, यानी कि यदि कोई सीनियर सिटीजन है और वो अपने लिए चेकबुक मंगवाते हैं तो उन पर लगने वाला सर्विस चार्ज नहीं लगेगा।
आई होप फ्रेंड ये वीडियो आपके लिए जरूर हेल्पफुल रहा होगा। यदि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर। और banking से रिलेटेड और ज़्यादा बेहतरीन वीडियोस के लिए आप हमारी banking की प्लेलिस्ट भी आकर भी जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे लाल वाले सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बराबर में बेल का आइकॉन है, उसे भी जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस चैनल पर कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे ऐसी ही किसी बेहतरीन जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।